नमस्कार आप देखने जारकन टोड़े और मैं हूँ गुंजन कुमार दरसल हम अभी खुटी के सदर हॉस्पिटल प्रांगन में हैं यहां खुटी जिले के जो है खुटी तोरपा मुख्य पत जो है इस यह हाइवे है और इस पर जो है अनियंतरित तरीके से गाड़ियां गा बता दे कि साहिद अफ्रिदी जिसका उम्र लगभग 16 वर्ष यह हाजीपूर बिहार के रहने वाले जबकि दूसरा रुपेश महत्यों यह लगभग 18 वर्ष का है यह तोरपा थना छेत्र के डोड़मा का रहने वाला है अभी हम इनके परिजनों से बाचित कर रहे थे तो यह बताया जा रहा है कि साहिद अफ्रिदी जो है डोड़मा में टायर का दुकान करता है वहीं रुपेश महत्यों जो है इसका होटल चलता है वहां तो दोनों में दोस्ती था और दोनों ही चौक से डोड़मा बसती जा रहा था यह लगभग साम में चार बजे की घटना ब भयानाक एक्सिडेंट हुआ कि दोनों यूबकों की मिर्त्य हो गई फिल्हाल इस विशाईव को लेकर हमने दोनों ही के परिजनों से बात किया है उन्होंने भी बताया कि किस परकार से उन्हें जो है इस घटना की खबर मिला और अब जो है प्लीस की जो है अगली प्रक्रि पुर्णागर जारा नया घर कांथा पुराना घर कांज रहा जारा जो अधर सितर पातर जारा था तुक और गाली से मारता पता चला इस बागल में चार्शोट साथ गाली था वह पर रुपता हम लुप नंबर मर देहां एक देख लूप देख रहे कि इसमें दो लड़का था दोनों का क्या नाम था उसका बतायों कहा रहा है और आपका भातिजा वोलना है क्या नाम समस्क्राइब अब क्या नाम हो पुराना घर आते हैं पुराना घर आते हैं कहां जा रहा था पुराना घर पुराना घर कहां अब कहां से कहां जा रहा था डोड़मा में घर था तो कितना बज़ें जा रहा था क्या चीज़ से जा रहा था कि कितना लोग था दो कि मैं तुर्फेट कहां रहा है तो अब अब क्या नाम था अब यह को पुराने गांगों तो अधना कुछा पड़ता इसका पिताजी क्या नाम पता है तुम लोग साथे में होबी कोई लगता है तुमारा तुम्हें पता है तुम्हें पता चला है तो हम यह बता रहे थे चाहिए कि इस खुटी तौर्पा मुख्य पत्र जो है हम इससे पहले ही बताए कि इस पर बिल्कुल ओनियंतरी तरीके से वहानों की गति होती है हमें चाहिए कि साबधानी से इस पर यातायात करें और हलाकि इस पर गतिन यंतरेन के लिए अब तक किसी परकार का कोई उपाय नहीं है कि अजय है